नमस्कार, HDV News देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। तो आखिरकार किसान आंदोलन 2.0 जो है उसकी हवा निकलती हुई नजर इसलिए आ रही है क्योंकि आपको बता दें 22 दिन के बाद अंबाला चंडीगढ़ हाईवे जो है वो खुल चुका है। जी हां, आवाजाही के लिए आपको बता दें एक एक लेन को जो है दोनों तरफ से खोल दिया गया है। एक राहत भरी खबर उन लोगों के लिए जो लगातार इस आंदोलन के चलते जो है दरबदर हो रहे थे। वहां पर अगर बात की जाए तो बिजनेस को काफी ज्यादा नफा नुकसान इसका हो रहा था और अब आखिरकार जैसे जैसे आंदोलन जो है वो ढीला होता गया, अब जैसे ही प्रशासन को लगा उसके बाद 22 दिन यहां पर बीत चुके हैं, अब खोल दिया गया है लोगों की आवाजाही के लिए। तो यहां पर जो विजुअल्स देखने को मिल रहे हैं वहां पर जितने भी बैरिकेड्स थे, चाहे फिर वो लोहे के बैरिकेड्स या फिर जो सीमेंट के बैरिकेड्स वहां लगाए गए थे, उनको सड़क के किनारे कर दिया गया है और उसके बाद वहां पर सीधे तौर पर देखा जा सकता है कि चाहे फिर वो टू व्हीलर हो, चाहे फोर व्हीलर हो, चाहे कमर्शियल गाड़ियां हो, उनका आवाजाही का रास्ता अब खुलने के बाद जो है वहां पर ट्रैफिक जो है वो सुचारू रूप से चल रहा है। जब से अगर बात की जाए इसके किसान आंदोलन 2.0 की शुरुआत हुई थी तब से देखा गया था खासतौर पर अंबाला बॉर्डर पर, शंभू और खनौरी बॉर्डर पर किस तरीके से हालात बने हुए थे। लेकिन धीरे धीरे समझ में आने लगा कि ये किसान आंदोलन जो चल रहा है, जितने भी किसान संगठन इसमें शामिल है उनमें आपस में जो है एकजुटता नजर नहीं आ रही है। एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति पिछले लगभग एक हफ्ते से ज्यादा तेज हो गई थी, जिसका जो है परिणाम देखने को मिल रहा है कि अभी भी एक सुर में एक सुध में ये किसान संगठन नहीं आए हैं और अब लोगों के लिए ट्रैफिक को खुलना एक कहीं ना कहीं राहत भरी खबर। लेकिन इसी बीच आपको ये भी बता दें, ये कहा गया यहां पर किसान संगठनों की तरफ से कि 6 मार्च को जो है वो देश भर के किसान दिल्ली आए, हम जो है 10 मार्च को रेल रोको आंदोलन करेंगे और उसके बाद हम जो है पंजाब हरियाणा के किसान दिल्ली में आएंगे। तो एक माहौल बनाने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। 14 मार्च को दिल्ली में एक महापंचायत रखी जा रही है। यहां पर इन संगठनों की तरफ से पहले ही उसकी कॉल दे दी गई थी और अब उसको अपनाने के लिए यहां पर देश भर के किसानों से आह्वान किया जा रहा है। लेकिन इसी बीच अगर बात की जो शुरुआत की थी एमएसपी से लेकर के शुरुआत की गई थी इस आंदोलन की, फिर उसमें धीरे धीरे जो है बदलाव होता गया, मुद्दे बदलते गए और इसमें देखा गया किस तरीके से कोई उसमें कह रहा था कि मोदी को पंजाब नहीं आने देना है, खालिस्तान की बात इसमें उठ रही थी, कई सारी चीजें इस आंदोलन से निकल करके सामने आ रही थी। कोई कह रहे थे कि मोदी पिछली बार जो है वो बच करके निकल गए, इस बार बच के नहीं निकल सकते। कोई कह रहा था कि मोदी का ग्राफ इतना बढ़ गया है, वो ग्राफ नीचे करना है। और ये उन किसान नेताओं की मैं बात कर रहा हूं जो उस आंदोलन में सक्रिय रूप से शामिल थे। बहरहाल इसी बीच अब पंजाब हरियाणा सहित कई राज्यों के किसान जो है वो जहां दिल्ली जाने पर अड़े हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो कई जो है यहां पर रास्तों को खोल दिया गया है अंबाला में, जिससे ट्रैफिक जो है सुचारू रूप से चल रहा है। सबसे ज्यादा नुकसान अगर किसी का हो रहा था तो हिमाचल प्रदेश जाने वाले लोगों का, जम्मू कश्मीर जाने वाले लोगों का, वहां से जो रोड के रास्ते आवाजाही होती थी उनको काफी ज्यादा प्रभावित देखा गया। ना ही केवल इस आंदोलन में, जब किसान आंदोलन पहला भी हुआ था उस समय भी काफी दिक्कतों का सामना जो है वो करना पड़ा था। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए अब किसानों की मांग जो है वो एमएसपी के बाद जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से हटने की भी इसमें मांग निकल करके सामने आई। तो यानी कि रोजाना इनकी मांगे जो हैं वो यहाँ पर बदलती रही। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए यहाँ पर लगातार ये देखने को मिल रहा है कि जो किसान आंदोलन जितना ज्यादा सक्रिय हुआ था वो धीरे-धीरे ठंडा होता गया, क्योंकि पहले ही कुछ दिन पहले ही जो दिल्ली से जुड़ने वाले बॉर्डर हैं, चाहे टिकरी बॉर्डर हो चाहे सिंघू बॉर्डर हो, उनको खोल दिया गया था। और अब यहाँ हम देख रहे हैं कि अंबाला से भी ऐसे ही विजुअल्स आ रहे हैं, वहां पर भी इसको खोल दिया गया। नेशनल हाईवे 44 यानी कि एनएच 44 को जो है वो खोल दिया गया है और हाईवे की दोनों साइड जो है एक एक लेन को खोला गया है। इससे अब दिल्ली से चंडीगढ़ जो है वो सीधे जा सकेंगे अंबाला से होते हुए। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए तो किसान आंदोलन में अब ये कहा जा रहा है कि 8 मार्च जो है आ रही है, तो 8 मार्च को महिला किसान संगठनों के साथ अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाएगा, इसकी बात की गई है यहाँ पर। अब देश भर के किसानों से कहा गया कि ट्रैक्टर ट्रॉली को छोड़ दें और बसों, ट्रेन और अन्य वाहनों से जो है वो आप दिल्ली की तरफ कूच करें। और इसी बीच जो ये मनमुटाव की खबरें सामने आ रही हैं, जो ये टकराव की खबरें सामने आ रही हैं, इसके बारे में भी आपको बता दें तो संयुक्त किसान मोर्चा है, वहां पर केएमएम है, तो उनके बीच में कुछ दिन पहले तब तनाव भरी स्थिति निकल करके सामने आई जब एकजुटता नहीं हुई। साढ़े चार घंटे तक बैठक चली थी चंडीगढ़ में, उसके बावजूद जो है एकजुटता देखने को नहीं मिली थी और बाद में आरोप प्रत्यारोप की राजनीति शुरू हो गई। एक तरफ संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से कहा गया कि हमें पहले एमएसपी के लिए नहीं कहा गया था और एमएसपी पर बात नहीं हुई थी, इन्होंने एकदम से उसमें जो है एमएसपी ले आए बिना किसी बात के, बिना किसी जो है यहाँ पर बैठक के। वहीं दूसरी तरफ फिर केएमएम ने कहा कि नहीं, हमने इनको पहले ही तेरह बार बैठक में जो है इस चीज़ का जिक्र किया, एमएसपी का यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस का जो है हमने जिक्र किया था। तो कहीं ना कहीं ये जितनी भी स्टेटमेंट्स निकल करके सामने आ रही हैं, इन स्टेटमेंट से यही समझ में आ रहा है कि ये किसान जो वहां पर संगठन शामिल हैं इनमें एकजुटता नहीं है, एक मंच पर ये नहीं आ रहे हैं और कहीं ना कहीं राजनीति से प्रेरित ये पूरा आंदोलन लग रहा था, अभी भी लग रहा है, क्योंकि अब इसमें धीरे धीरे अगर बात की जाए तो काफी ज्यादा ठंडा जो है ये आंदोलन हो चुका है। अब ये बटा हुआ क्यों लग रहा है, ये आ, किसान आंदोलन क्यों बटा हुआ लग रहा है अलग अलग संगठनों में, इसके बारे में विस्तार पूर्वक आपको बता दें तो जहां एक तरफ लुधियाना में हुई बैठक के बाद संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से किसान आंदोलन के मुद्दों के समाधान के लिए आठ बिंदुओं वाला एक जो है समाधान प्रस्ताव जो है संयुक्त किसान मोर्चा जो गैर राजनीतिक है और किसान मजदूर मोर्चा को सौंपा गया। तो एसकेएम की छह सदस्यों वाली कमेटी की तरफ से यह प्रस्ताव जो है वो शंभू बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे केएमएम के किसान नेताओं को सौंपा गया और इस प्रस्ताव को ऐसे दृष्टिकोण के तौर पर बताया जा रहा है कि ये संघर्ष को सही आधार और रास्ता मुहैया कराने वाला है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो संयुक्त किसान मोर्चा ने आरोप लगाए हैं इसी बीच किसान आंदोलन और किसान नेताओं के जो बटे होने की बात सामने आ रही है, उसमें संयुक्त किसान मोर्चा ने शंभू बॉर्डर पर आंदोलनरत किसान संगठनों पर गंभीर आरोप लगाए। एसकेएम ने शंभू बॉर्डर पर जो किसान नेता वहां पर हैं, चाहे अगर बात हो सरवन पंडेर की और जगजीत डल्लेवाल की, उनको पत्र लिखकर कहा कि संयुक्त किसान मोर्चा को तोड़ने की कोशिशें बंद की जाए। यानी कि यहां पर यह समझ में आ रहा है जो यहां डल्लेवाल और पंडेर को जो पत्र लिखा गया कि आप जो है वो संयुक्त किसान मोर्चा को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। तो यहां तो ये किसानों की बात आ रही थी सबसे पहले। आप देखिए कैसे बदलता गया पूरा किसान आंदोलन। सबसे पहले शुरुआत हुई कि किसानों को उनका हक मिले, फिर चीजें इसमें बदलती गई, pm modi का बार बार जिक्र है, और अब यहां पर क्या ये आरोप लग रहे हैं उन्हीं की तरफ से, उन्हीं किसान संगठनों की तरफ से एक दूसरे पर कि हमारे संगठन को जो है वो तोड़ने की कोशिश की जा रही है, इस कोशिश को बंद किया जाए। वहीं फिर दूसरी तरफ डल्लेवाल पंडेर की तरफ से आ, ये कहा जाता है कि ये दावा सही नहीं है, और फिर वो कहते हैं कि दिल्ली कूच के आह्वान से पहले इस समाधान को संयुक्त किसान मोर्चा के साथ जोड़कर एक संयुक्त समाधान बनाने की पहल की है। बहरहाल संयुक्त किसान मोर्चा लगातार जो है वो यहाँ पर सवाल उठा रहा है। संयुक्त किसान मोर्चा का कहना है कि 26 जनवरी 2021 को सतनाम सिंह पन्नू और सरवन सिंह पंडेर की जत्थेबंदी द्वारा ही लाल किले की तरफ जाने का फैसला जो है वो सही नहीं था। जगजीत सिंह डल्लेवाल द्वारा दिल्ली मोर्चा खत्म करने के बाद जो मुद्दे उठाए गए थे वो प्लेटफॉर्म के अंदर ही सुलझाए जा सकते थे। इन मसलों को लेकर डल्लेवाल का प्लेटफॉर्म से बाहर जाने का फैसला बिल्कुल सही नहीं था। दिल्ली आंदोलन के वक्त भी और अब भी आंदोलन के दौरान भी किसान आंदोलन को जीत की तरफ बढ़ाने के लिए सांप्रदायिकता आंदोलन में फूट डालने वाले और अराजकता फैलाने वाले शक्तियां जो है वो जमकर खलल डाल रहे हैं। इन शक्तियों को यहां से दूर करके ही आंदोलन चलाना चाहिए। इन तीन मुद्दों पर सहमति होने के बाद ही एसकेएम में एकजुट होने पर विचार किया जा सकता है। तो देखिए ये तमाम चीजें अलग-अलग संगठनों की सामने आ रही हैं और इसी बीच जो इनकी आपसी फूट है उसके बाद जो है कहीं ना कहीं आंदोलन जो है वो काफी ज्यादा कमजोर नजर आ रहा है। हालांकि अभी अपील की गई है, दिल्ली पहुंचिए, और इसी बीच ये भी चीजें निकल कर सामने आ रही है। और इसमें पिछले आंदोलन का भी जिक्र हो रहा है कि उस समय जो दिल्ली में किया गया 26 जनवरी को जो हुआ पूरी दुनिया ने देखा, उसका फैसला किसका था, कैसे उसको सुलझाया जा सकता है, तमाम चीजें अब निकल करके पब्लिक डोमेन में सामने आ चुकी हैं। बहरहाल आपका क्या कहना है अब इस पूरे मुद्दे पर? अब ये जो बॉर्डर खुल चुके हैं, सब सच जो है वो सामने आ रहा है पहले दिन से ही। अब आपकी इस पर क्या राय है, आपकी जो भी प्रतिक्रिया आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इस तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।